अरे यह बिहारी फिश कड़ी बन रहा है और इसी से मैं लंच की थाली तयार करूंगी जो की बन रही है मंडे स्पेशल रेश्पी लेके मैं आई हूँ चंदा दीरा सोई 24 में और चंदा प्रशाद के फेस्बूक पेज पर आपका स्वाजत है तो आज बन रही है हमारे कीचन में मंडे स्पेशल लंच की थाली तो मैं देखें सबते पहले राइस को चड़ा दी हूँ और इधर मैं फिस बना रही है तो फिस को पहले मैं और यह बन रही है बिहारी इस्टाइल दे बिहारी पीश परी तो सारे मसाले को मैं ली हूँ चमाटर है प्याज है एक बड़ा चमच सरसो है और यह चमच पीशी हुई अधरक लहसन का पेश्ट है सारे को मिक्स करके मैं पीश लेती है राइस हमारी बज चुकी है तो कि ओमेगा 3 प्याटी केशिद पाय जाता है जो कि आपके बॉली के लिप बहुत ही अच्छा होता है थाल ही लग रही है तो थो थोड़ा स्पेशल कुछ किस बनाती हूं मैं स्मॉल फिश बनाओंगी भाजा का इत्से लई से बना दे रही हूँ और इसमें भिंजर गालिक पे देता है स्मॉल फिस वाओ इसे बैल लपेटी उसे पांगी से घोल नहीं बनाए बस हलका सा लपेट थे थोड़ा सा मैं कॉन फ्लार भी डाल जी ती इसमें गाइस दे किती किती कृस्पी बनी है थोड़ा सा आप कॉन प्लार या चावल कार्टा मैं इसमें बेशन डाली हू कि मैं बीग बास्केट बीवी नाव से मंगवाती हूँ जहां से आपको हार्डली 20 मिनट्स में समान घर तक पहुंच जाता है और आपकी रेश्पी मैं तो मंगाती हूं भाई ऐसे बीवी नाव से वाओ मिठी दाना और तिल है इसमें इतना में सफिसीयंट है बन जाएगा यह मस्टर्ड वाइल है यह पीसे हुए मसाले को डाल जोती हूं पॉड़न नमक जल्दी डाले कि आपका मसाला जल्दी भूल जाए बहूत गर्मी है बहुत गर्मी है तूमच और हमारे पटना में बहु बहुत अच्छे से घुन चुका है मसाला ज्यादा में मसाला का इस्तवाण नहीं कि हूँ सारा हाफ पीपकुल ली एक चमत मस्टर्ड को यह बन रही थी मंडे स्पीसल ब्लॉग लेके प्रिंट बैया आई थी बहुत जर्मी है मैं आपको बता नहीं सब्सक्राइब यह मचली का सालन बना है बिहारी अस्टाइल में यह देखें अब कर दी हूं और देखिए मैं इसे बहुत अच्छी मचली बनी है दम लजीज देखने में देखिए कि अच्छी लग रही है कि मंडे थाली तियार होगे तुम्हें या तो बहुत गर्मी है सर किसे मैं पसीना से भी में अपना फेस भी नहीं दिखा पारें इतना गर्मी है तो यह देखिए बन चुका है हमारा बिहारी स्टाइल फिस्ट करी आप जरूर ट्राइब कीजिए और यह देखिए मैं फिस् की मंडे इस पेसल लंच की थाली की रेस्पी अच्छी लगी तो प्लीज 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 फॉलो माई फेस्बूक पेज चंदा प्रशाब और माई यूटूब चैनल चंदा दीरस्वोई 24 दुआओं में याद रखेगा और फिर मिलते हैं इसी तरह नए नए रेस्पी के साथ नए नए फटा फट हेल्दी थाली के साथ तब तक के लिए बाबाई